बोर्ड मीटिंग में जहाँ पर आयूश ने खुद अब अपना गुनहा कबूल कर लिया है तो इसके बाद अब इशान ने बड़ा कदम उठा लिया है एक बाद तो तैह है कि अब आयूश इस बात को मान चुका है कि उसने सवी के साथ जबरदस्ती करने की कोशिश की थी किसी ने नहीं माना लेकिन अब सवी ने जब बोर्ड मीटिंग में सभी ट्रस्टीज के सामने आयूश के मूँ से पूरा सच उगलवा लिया है तो बड़ी ख़बर सामने आ रही है हम आपको बता दे कि अब आयूश को पुलिस गिरफतार करके लेके जा चुकी है आखिरकार मिल गया है सवी को न्याई आखिरकार सवी इस बात को साबित करने में काम्याब हो ही गही कि वो जूट नहीं थी वो गलत नहीं थी हम आपको बता दे कि यहां राओ साहिब ने मकरंद को इस बात का वादा किया था कि वो उसके बेटे को कुछ भी नहीं होने देगा लेकिन खुद अब जब उसके बेटे ने गुना कबूल कर लिया है तो अब कोई भी चारा नहीं बचा यहां पर इशान ने पहले ही सभी को इस बात का वादा किया था कि जब आयूश का गुना पूरा का पूरा सावित हो जाएगा और उसे सबूत मिल जाएंगे तो वो ज़रूर आयूश को सजा देगा एक तरफ इशान का वादा था और एक से तरफ अक्का साहिब और राउस साहिब ने जो बात की थी साफ साफ आयूश से कि अगर आयूश गिरफतार हो जाता है तो कॉलेज का फंडिंग बंद हो जाएगा तो अब इशान के सामने सबसे बड़ा सवाल यही था कि वो क्या करे पर यहां पर इशान ने बड़ा फैसला ले लिया है इशान ने साफ साफ जो है अब करवा दिया है आयूश को गिरफतार एक बात तो तैह है कि अब आयूश जो है वो जेल जाएगा यहां पर अब सवी को न्याय मिलेगा आपको क्या लगता है कि जो किया है इशान ने वो कितना सही है कितना गलत पर एक बा बाकी परिवार वालों की तरह नहीं हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले।